हेलो दोस्तों, मैं mohammad Sarfraz, मेरे YouTube channel eleaeningwithdurgesh में आपका स्वागत है। हम भारत भूगोल सीरीज़ में आज भारत से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्यों का अध्ययन करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे भारत के शीर्ष भौगोलिक क्षेत्र वाले ज़िले, अर्थात भारत के सबसे अधिक क्षेत्रफल वाले ज़िले कौन-कौन से हैं। तो भारत में गुजरात राज्य का कच्छ जिला भारत का सबसे बड़ा जिला है। इसका कुल क्षेत्रफल पैंतालीस हज़ार छः सौ बावन वर्ग किलोमीटर है। दूसरे स्थान पे जम्मू कश्मीर का लेह जिला है, जिसका कुल क्षेत्रफल पैंतालीस हज़ार एक सौ दस वर्ग किलोमीटर है। हम तीसरे नंबर पे देखते हैं तो तीसरे नंबर पे जैसलमेर है, जिसका कुल क्षेत्रफल अड़तीस हज़ार चार सौ अट्ठाईस वर्ग किलोमीटर है। पांचवें स्थान पे जैस बाड़मेर है, जिसका कुल क्षेत्रफल अट्ठाईस हज़ार तीन सौ सत्तासी वर्ग किलोमीटर है। और चौथे स्थान पर बीकानेर है, जिसका कुल क्षेत्रफल सत्ताईस हज़ार दो सौ चौरासी वर्ग किलोमीटर है। यदि हम और आगे देखते हैं, फिर अगला टॉपिक है, इसमें हम भारत के सबसे अधिक क्षेत्रफल वाले राज्यों के बारे में बात करेंगे, अर्थात भारत के पांच शीर्ष क्षेत्रफल वाले राज्य। तो भारत में सबसे बड़ा जो राज्य है वह उसका स्थान है राजस्थान। राजस्थान नंबर वन पे है, इसका कुल क्षेत्रफल तीन लाख बयालीस हज़ार दो सौ उनतालीस वर्ग किलोमीटर है। दूसरे स्थान पे मध्य प्रदेश है, जिसका कुल क्षेत्रफल तीस लाख आठ हज़ार दो सौ पैंतालीस वर्ग किलोमीटर है। तीसरे स्थान पे महाराष्ट्र है, इसका कुल क्षेत्रफल तीस लाख सात हज़ार सात सौ तेरह वर्ग किलोमीटर है। चौथे स्थान पे उत्तर प्रदेश है, जिसका कुल क्षेत्रफल दो लाख चालीस हज़ार नौ सौ अट्ठाईस वर्ग किलोमीटर है। जब आंध्र प्रदेश से तेलंगाना अलग नहीं हुआ था तब चौथे नंबर पे आंध्र प्रदेश था। जब दो जून दो हज़ार चौदह से उत्तर प्रदेश चौथे स्थान पे हो गया है। इससे पहले उत्तर प्रदेश का स्थान पांचवा था। अक्सर एग्जाम में यह प्रश्न पूछा जाता है और लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। इस प्रकार चौथे नंबर पे उत्तर प्रदेश का स्थान आता है। पांचवें नंबर पे जम्मू कश्मीर है, जिसका कुल क्षेत्रफल दो लाख बाईस हज़ार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर है। आगे हम देखते हैं तो प्रश्न है, हिमालय के स्थान पर पूर्व में क्या था? तो हिमालय के स्थान में पूर्व में टेथिस सागर था। जब हम हिमालय के उत्पत्ति के बारे में अध्ययन करेंगे तो उसमें हम देखेंगे कि एक टेथिस सागर था जिसमें मलबों का निक्षेप हुआ, जिससे हिमालय की उत्पत्ति हुई। यदि आप हमारे भूगोल सीरीज के प्लेलिस्ट में जाएंगे तो वहाँ आपको हिमालय से हिमालय की उत्पत्ति संबंधी महत्वपूर्ण जो टॉपिक है उसका विस्तृत वर्णन मैंने बोर्ड पे किया है, वहाँ आप इसको पढ़ सकते हैं। अगला प्रश्न है, हिमालय का निर्माण हुआ था, तो हिमालय का निर्माण अल्पाइन युग में हुआ था। अगला प्रश्न है, हिमालय की तलहटी वाले भूभाग को कहा जाता है, तो हिमालय के तलहटी वाले भूभाग को भावर और तराई क्षेत्र कहा जाता है। अर्थात वह क्षेत्र जहाँ हिमालय समाप्त होता है और नदियाँ वहाँ आती हैं, तो भावर और तराई क्षेत्र होता क्षेत्र होता है। यहाँ पत्थरों के बोल्डर, बड़े बड़े छोटे छोटे बोल्डर होते हैं जिनके नीचे से नदियाँ निकलती हैं और यह क्षेत्र काफ़ी बीमारी जनित होता है। चलिए हम आगे देखते हैं। तो यहाँ पे आपको एक टॉपिक मिलेगा, ऑनलाइन क्लास और नोट्स। ऑनलाइन और क्लास, ऑनलाइन क्लास और नोट्स के लिए आप इस नंबर पे संपर्क कर सकते हैं। हमारा YouTube channel e learning with Durgesh, TET, CTET, NET JRF जैसे महत्वपूर्ण प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए आपको ऑनलाइन क्लासेस उपलब्ध करवाता है। आप इस नंबर से जुड़कर इससे महत्वपूर्ण तथ्य की जानकारी ले सकते हैं। हमारा फेसबुक पेज और यूट्यूब पेज है E-Learning With Durgesh. आप फेसबुक पर यूट्यूब पेज से जुड़ सकते हैं। टेलीग्राम से जुड़ने के लिए durgesh sir सर्च करें और वहाँ पे आपको जब आप बिना स्पेस के durgesh sir सर्च करेंगे तो वहाँ पे आपको E-Learning With Durgesh एक चैनल आएगा, उसे आप ज्वाइन कर लीजिए। यहाँ पे मैं जो कुछ भी पढ़ा रहा हूँ उसका पीडीएफ आपको वहाँ पे मिल जाएगा। कल हमारे चैनल पे किसी हमारे मित्र ने मैसेज किया था कि हमें इसका पीडीएफ भी चाहिए, तो आज इस वीडियो के बाद आपको पिछले वीडियो का और इस वीडियो का पीडीएफ आपको उस चैनल पे मिल जाएगा। चलिए हम आगे देख बढ़ते हैं। आगे हम देखेंगे भारत के भूगोल से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्य। तो इसमें पहला प्रश्न है, इसके बारे में हम देखेंगे कश्मीर की घाटी स्थित है। तो कश्मीर की घाटी स्थित है तो कश्मीर की घाटी बृहद हिमालय और मध्य हिमालय के मध्य स्थित है। कश्मीर की घाटी बृहद हिमालय और मध्य हिमालय के मध्य स्थित है। जब आप हमारे भारत भूगोल सीरीज में जाएंगे तो वहाँ पे हमने घाटियों के बारे में काफ़ी अच्छे से अध्ययन किया है, आपको बताया भी है। वहाँ पे आप उससे संबंधित महत्वपूर्ण तथ्य को जान सकते हैं। चलिए हम आगे देखते हैं। अब भारत का वह पठार, भारत का वह पठार जो प्राचीन गोंडवाना का, गोंडवाना लैंड का हिस्सा है। तो हम जानते हैं कि भारत गोंडवाना लैंड का भूभाग है। जो भारत का प्रायद्वीपीय पठार था, दक्कन का जो पठार है वह गोंडवाना लैंड का भूभाग है। चलिए हम आगे देखते हैं। अब हम आगे देखते हैं कि भारत का अधिकांश कपास उत्पादक क्षेत्र स्थित है। तो हम जानते हैं कि कपास का कपास का उत्पादन काली मिट्टी में अधिक होता है, जो दक्कन के प्रायद्वीपीय भारत अर्थात गुजरात और महाराष्ट्र के क्षेत्र में काली मिट्टी वाले क्षेत्र में होता है। आगे हम देखते हैं, अगला प्रश्न है, नीलगिरी के पहाड़ी ढालों पर पैदा किया जाता है। तो नीलगिरी के पहाड़ी ढालों पर चाय की खेती होती है। नीलगिरी की पहाड़ी ढालों पर चाय की खेती होती है।
आगे हम देखते हैं, अगला प्रश्न है, हिमालय के तीन समानांतर श्रेणियों का नाम है। तो हिमालय का तीन समानांतर श्रेणियों का नाम है हिमाद्री, हिमाचल और शिवालिक। हिमाद्री को हम महान हिमालय, हिमाद्री श्रेणी के नाम से जानते हैं। हिमाचल जो यहाँ पे दिया हुआ शायद ये गलत है, इसे हम लघु हिमालय, मध्य हिमालय के नाम से जानते हैं और शिवालिक को निम्न हिमालय के नाम से भी जाना जाता है। आगे हम देखते हैं, थार का मरुस्थल अवस्थित है। तो जो थार का मरुस्थल अवस्थित है वह भारत के उत्तर पश्चिम में गुजरात राज्य में स्थित है। अगला प्रश्न देखते हैं, भारत का वह वह पर्वत जो भारत का सबसे बड़ा जल विभाज विभाजक है। तो भारत का सबसे बड़ा जल विभाजक पर्वत अरावली पर्वत श्रेणी है, जो भारत की सबसे पुरानी नौ सबसे पुरानी वलित पर्वत है। 2019 बीएड इंट्रेंस में यह प्रश्न था कि भारत का सबसे पुराना पर्वत कौन सा है, तो वह अरावली पर्वत है। आगे हम देखते हैं, पूर्वी घाट पर स्थित पहाड़ का, पूर्वी घाट पर स्थित पहाड़ का सर्वोच्च शिखर क्या है? तो पूर्वी घाट पर स्थित पहाड़ का सर्वोच्च शिखर है महेंद्रगिरी। महेंद्रगिरी पूर्वी घाट के जो पर्वत हैं उनमें सबसे ऊंची पर्वत चोटी है। आगे हम देखते हैं, देहरादून की घाटी स्थित है। जो देहरादून की घाटी है वह शिवालिक श्रेणी में स्थित है। चलिए हम आगे बढ़ते हैं। आगे यहाँ पे देखेंगे हम भारत के प्रमुख तट, भारत के प्रमुख तट कौन से हैं और कहाँ से कहाँ तक किस तट का विस्तार पाया जाता है। तो हम देखेंगे भारत का पश्चिमी तट मंगलुरु से लेकर कुमारी अंतरिप तक, अर्थात मंगलुरु मतलब बेंगलोर के कुछ क्षेत्र से लेकर कुमारी अंतरिप अर्थात तमिलनाडु तक, कुमारी अंतरिप तमिलनाडु तक के जो तट है उसे हम मालाबार तट के नाम से जानते हैं। अगला प्रश्न है, गंगा के मुहाने से लेकर गोदावरी के डेल्टा तक जो तट है उसे हम उत्तरी सरकार तट के नाम से जानते हैं। अगला प्रश्न है, गुजरात से गोवा के तट को, गुजरात से गोवा के तट को हम कोंकण के तट के नाम से जानते हैं। कोंकण का तट, ये हो गया आपका कोंकण का तट, कोंकण का तट। अगला प्रश्न है, सूरत से कच्छ की खाड़ी तक, सूरत से कच्छ की जो खाड़ी है उसे हम काठियावाड़ तट, सूरत से ले सूरत से लेकर कच्छ की खाड़ी तक के जो तट है उसे हम काठियावाड़ तट के नाम से जानते हैं। अगला प्रश्न है, गोदावरी डेल्टा से लेकर कृष्णा डेल्टा तक के क्षेत्र को हम गोलकुंडा तट के नाम से जानते हैं। आगे है, कृष्णा के डेल्टा से कुमारी अंतरिप तक कोरोमंडल तट, इसमें आपको कोरोमंडल तट, मालाबार तट, उत्तरी सरकार तट और कोंकण तट, यह तट महत्वपूर्ण है।
आगे हम देखते हैं कि केंद्र शासित प्रदेश व उनकी तटीय सीमाएं। भारत का कौन सा ऐसा राज्य है जिसकी सर्वाधिक सीमा तटीय है? तो हम जानते हैं कि राज्यों में तमिलनाडु पहले स्थान पे है, आंध्र प्रदेश दूसरे स्थान पे। लेकिन अगर हम केंद्र शासित राज्य को भी इसमें जोड़ दें तो स्थानों में परिवर्तन हो जाता है, जिसमें अंडमान निकोबार का प्रथम स्थान आ जाता है, जिसका कुल क्षेत्रफल या सॉरी जिसकी कुल लंबाई तटों से उन्नीस सौ बासठ किलोमीटर है। दूसरे स्थान पे गुजरात है। गुजरात का जो लंबाई है वह है बारह सौ चौदह दशमलव सात किलोमीटर। यदि केवल पूछे कि भारत का ऐसा कौन सा राज्य है जो सर्वाधिक तटीय वाला है, अगर उसमें अंडमान निकोबार द्वीप समूह तो वो सही है, केंद्र शासित करके पूछे तो अंडमान निकोबार। यदि केवल मुख्य भूमि में पूछे तो गुजरात का प्रथम स्थान है, दूसरे स्थान पे आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, महाराष्ट्र, केरल। ये क्रम वाइज दिया है, इसे आप देख के समझ लीजिए, आपको पीडीएफ भी मिल जाएगा, उस पर आप देख कर इसे समझ लीजिएगा। चलिए हम आगे आगे देखते हैं, आगे प्रश्न क्या है। तो आगे है कुछ बंदरगाह है, तो पोरबंदर, ओखा, कांडला बंदरगाह स्थित है। ये तो ये जो बंदर जो बंदरगाह है यह काठियावाड़ तट, यह सूरत से कच्छ खाड़ी तक जो तट है उसे काठियावाड़ के नाम जानते हैं। तो पोरबंदर, ओखा, कांडला बंदरगाह यह काठियावाड़ तट तक स्थित है। आ, आगे देखते हैं हम, दक्षिणी प्रायद्वीपीय भाग का सर्वोच्च शिखर है। तो दक्षिण दक्षिणी प्रायद्वीपीय भाग का सर्वोच्च शिखर अनाईमुडी है। आगे देखते हैं, सतपुड़ा पर्वत श्रेणी की सर्वोच्च ऊंची चोटी धूपगढ़ है। तो जो सतपुड़ा पर्वत की सर्वोच्च चोटी धूपगढ़ है वह किस पहाड़ी पर स्थित है? हम जानते हैं कि सतपुड़ा पर्वत तीन भागों में है, राजपीपला, महादेव और मैकाल। तो जो धूपगढ़ सर्वोच्च ऊंची चोटी है वह महादेव श्रेणी पे है। चलिए अब अब आगे हम बढ़ते हैं। यहाँ पे भी आप हम हमारे कोचिंग के बारे में कुछ दिया गया है। आप ऑनलाइन क्लास और नोट्स के लिए इस नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। हमारा फेसबुक पेज और YouTube channel e learning with Durgesh है। आप टेलीग्राम से जुड़ने के लिए टेलीग्राम ऐप पे बिना स्पेस के durgesh sir सर्च करेंगे तो वहाँ पे एक चैनल आएगा Eeleaeningwithdurgesh, उसे आप ज्वाइन कर लीजिए। हमारे चैनल से महत्वपूर्ण जो भी पीडीएफ होते हैं, जो भी सूचनाएं होते हैं, आपको उस टेलीग्राम पे मिल जाएंगे। चलिए अब हम आगे देखते हैं। आगे स्थित है, इसमें दिया गया है गिरिनार, जो गिरिनार की पहाड़ी स्थित है। तो ये कहाँ पे है? गिरनार की पहाड़ी ये है गुजरात के कच्छ में है। कच्छ का प्रायद्वीपीय भाग जो है वह वहाँ पे गिरनार की पहाड़ियाँ हैं। आगे देखते हैं हम, दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी जो है अनाइडी मुड़ी, वह किस पहाड़ी पर स्थित? वह अन्नामलाई, वह अन्नामलाई पहाड़ी पर स्थित है। आगे देखते हैं, पुलिकट झील स्थित है। पुलिकट झील तमिलनाडु राज्य में है, यह एक लैगून झील है। आगे हम देखते हैं, बंगाल की खाड़ी में द्वीपों की संख्या, तो बंगाल की खाड़ी में द्वीपों की संख्या दो सौ सैंतालीस है। देखते हैं, श्रीहरिकोटा द्वीप निर्मित है। जो श्रीहरिकोटा द्वीप है वह प्रवालों से निर्मित है। प्रवाल क्या होता है इसके बारे में भी हम अपने भूगोल सीरीज में जब भारत का भूगोल हम बता रहे थे तो उसमें जब हम द्वीपों का अध्ययन कर रहे थे तो हमने वहाँ पे एक जीव मूंगा का वर्णन किया था, तो मूंगा जीव से ही प्रवाल बनता है। आगे हम देखते हैं, भारत की सर्वाधिक लंबी स्थलीय अंतर्राष्ट्रीय सीमा किसके साथ बनती है? तो ये बनती है बांग्लादेश के साथ। कितनी बनती है इसका उत्तर आप कमेंट बॉक्स में दीजिए। देश का दक्षिणतम बिंदु स्थित है, तो जो देश का दक्षिणतम बिंदु है वह छः डिग्री चार मिनट उत्तरी अक्षांश से स्थित है। अगर हम अक्षांशीय विस्तार की बात करें तो यह आठ डिग्री चार मिनट उत्तरी अक्षांश से लेकर सैंतीस डिग्री छः मिनट उत्तरी अक्षांश के बीच स्थित है, लेकिन यह मुख्य भूमि पर स्थित है। जो यह छः डिग्री चार मिनट है वह अंडमान निकोबार द्वीप समूह के सबसे दक्षिणतम बिंदु से लिया गया यह माप है, जो कि मुख्य भूमि से और इस माप से छः डिग्री चार से दो डिग्री का अंतर हो जाता है। चलिए अब हम आगे देखते हैं, जून माह में हैदराबाद, चेन्नई, भोपाल, दिल्ली में से दिन की अवधि अधिकतम होगी। इसमें से जो भी राज्य या जो भी शहर उत्तर में होगा वहाँ पे दिन की अवधि लंबी होगी, क्योंकि जून माह में सूर्य की किरणें कर्क रेखा पर सीधी चमकती है, इसलिए इसका उत्तर दिल्ली होगा, क्योंकि दिल्ली सबसे उत्तर में स्थित है। आगे हम देखते हैं, भारतीय मानक समय देशांतर रेखा जो साढ़े बयासी डिग्री है गुजरती है, तो हमने पिछले वीडियो में बताया था यह इलाहाबाद के नैनी से होकर गुजरती है, तो इस प्रकार यह उत्तर सही हुआ। यहाँ पे कहीं कहीं आपको मिर्जापुर भी नाम मिलेगा। आगे हम देखते हैं, भारतीय मानक समय एवं ग्रीनविच, भारतीय मानक समय, भारतीय मानक समय एवं ग्रीनविच के मध्य समय का बीच का अंतर है, तो यह पाँच घंटे तीस मिनट है, क्योंकि साढ़े बयासी डिग्री का अंतर होता है। एक देशांतर बराबर, एक देशांतर बराबर चार मिनट होता है, एक देशांतर बराबर चार मिनट। तो इस प्रकार जब हम गुणा करेंगे तो साढ़े बयासी डिग्री में यदि हम चार का गुणा कर देंगे तो पाँच घंटे तीस मिनट का अंतर आ जाएगा। चलिए हम आगे देखते हैं। अगला प्रश्न है, गुजरात के सबसे पश्चिमी गुजरात गुजरात के सबसे पश्चिमी गांव, गुजरात के सबसे पश्चिमी गांव और अरुणाचल प्रदेश के सबसे पूर्वी छोर पर स्थित बलांग के समय में अंतर होगा। तो यह अंतर दो घंटे का होगा, क्योंकि यदि हम न्यूनतम दूरी निकालें तो गुजरात से लेकर अरुणाचल प्रदेश के बीच लगभग तीस डिग्री का अंतर हो जाता है। इस प्रकार दो घंटे के समय का अंतर हो जाएगा। आगे हम देखते हैं, यदि भारतीय मानक समय यामोत्तर पर मध्याह्न पर 120 डिग्री पूर्वी देशांतर का स्थानीय मान या समय होगा तो यह होगा दो बजकर तीस मिनट। इसे समझने के लिए आप हमारे चैनल पे जाइए, वहाँ पे आपको देशांतर रेखा का एक वीडियो मिलेगा, उसमें आपको काफ़ी अच्छे से समझाया गया है, आपको वहाँ पे काफ़ी अच्छे से समझ में आ जाएगा। चलिए हम आगे देखते हैं। तो आगे है देश के चतुर्दिक अंतिम सीमा बिंदु क्या है, मतलब भारत का उत्तरी, दक्षिणी, पूर्वी और पश्चिमी जो रेखा है, वह जो बिंदु है, जो स्थान है, उसे किस नाम से जाना जाता है। तो जो दक्षिणतम बिंदु है, जो दक्षिणतम बिंदु है उसे इंदिरा पॉइंट के नाम से जाना जाता है। यह अंडमान निकोबार के ग्रेट निकोबार में सबसे दक्षिण में स्थित है। दूसरा स्थान, दूसरा है उत्तर बिंदु। तो उत्तर बिंदु इंदिरा काल है जो जम्मू कश्मीर में है। दक्षिण में इंदिरा पॉइंट, उत्तर में इंदिरा काल। आगे है पूर्वी बिंदु। पूर्वी बिंदु किबिथू है जो अरुणाचल प्रदेश में है, और पश्चिमी बिंदु, दक्षिणी बिंदु कन्याकुमारी, दक्षिणी बिंदु कन्याकुमारी है। यदि मुख्य भूमि पूछे तो कन्याकुमारी है, यदि पूरे भारत में पूछे तो इंदिरा पॉइंट है। और सबसे पश्चिमी जो बिंदु है उसे हम गौर माता के नाम से जानते हैं। उत्तर में इंदिरा काल, दक्षिण में इंदिरा पॉइंट और कन्याकुमारी, मुख्य भूमि पे कन्याकुमारी और पूरे भारत में इंदिरा पॉइंट। पूर्व में अगर देखते हैं तो किबिथू अरुणाचल प्रदेश में और पश्चिम में गौर माता गुजरात में। आगे हम चलते हैं तो यहाँ पे कुछ प्रमुख चैनलों के नाम दिए गए हैं। भारत में जो चैनल है, जल विभाजक हैं, उनके नाम है। तो इंदिरा पॉइंट और इंडोनेशिया के बीच जो चैनल है उसे ग्रेट चैनल के नाम से जानते हैं। लघु अंडमान और निकोबार के बीच, लघु अंडमान और निकोबार के बीच दस डिग्री चैनल है। मिनिकाय और लक्षद्वीप, मिनिकाय और लक्षद्वीप के बीच नौ डिग्री चैनल है। मालदीव और मिनिकाय के बीच आठ डिग्री चैनल है। भारत और श्रीलंका के बीच मन्नार की खाड़ी स्थित है। पाक की खाड़ी के बीच पाक स्ट्रेट है। इस चैनल को समझने के लिए आप हमारे चैनल पर जाके देख सकते हैं वीडियो, जिसमें हम भारत के द्वीप और उनके बीच जो प्रमुख चैनल है उनके बारे में बताया गया है। तो आप जो पिछला वीडियो है उसे देखकर और अच्छी तरीके से इस विषय को समझ सकते हैं। ये देखते हैं, यदि अरुणाचल प्रदेश में सूर्योदय पाँच बजे होगा तो गुजरात के कांडला में सूर्योदय होगा लगभग। तो हम जानते हैं कि दो घंटे का अंतर है, इसलिए यह समय पाँच बजे से दो घंटे आगे होकर सात बजे हो जाएगा। आगे देखते हैं, हिमालय का विस्तार अराकान योमा तक है, वह स्थित है म्यांमार में। हिमालय को म्यांमार में अराकान योमा के नाम से जानते हैं। अगला देखते हैं, वह एकमात्र राज्य जो अफगानिस्तान के साथ भारत की सीमा बनाता है तो वह है जम्मू कश्मीर है। आपको हम पिछले वीडियो में बता चुके हैं। चलिए हम आगे देखते हैं, तो कुछ एक दो टॉपिक और है उसे देख लेते हैं। भारत का एकमात्र राज्य ये तो हो गया। म्यांमार तथा भारत की सीमा रेखा का निर्धारण करने वाला राज्य है तो यह अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर और मिजोरम है। सबसे अधिक अरुणाचल प्रदेश सीमा स्पर्श करता है। यदि बात करें तो म्यांमार के साथ सबसे लंबी सीमा अरुणाचल प्रदेश की बनती है। तो आज के लिए इतना ही, हम अगले वीडियो में फिर मिलेंगे, फिर हम भारत भूगोल के विषय पर चर्चा करेंगे। इसके साथ ही जल्द ही आपको विश्व भूगोल से संबंधित तथ्यों के बारे में भी मिल जाएगा। यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमारे जो भी दोस्त हैं जो पढ़ना चाहते हैं, आप सभी लोग जो लोग इस वीडियो को देख रहे हैं उन तक ये वीडियो शेयर करें। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।